नमस्कार दोस्तों हमारा नाम डॉक्टर विक्रान सिहतोमर है प्रोजेक्ट सेल्फ इंकॉर्परेशन यूएसे भारत यूनाइटिट कॉंशिसनेस और तपन्च औरे फांडेशन की तरफ से आप सभी कैसागत हैं दोस्तों हम लोग योग सुत्र सीरीज का धिन कर रहे हैं और महरशी पतंजली कहते हैं कि अब हम योग पढ़ेंगे दूसरे सुत्र में उन्होंने बताया योग क्या है चित्त की वरत्तियों के निरोद को योग कहते हैं तीसरे सुत्र में उन्होंने बताया कि इस योग के होने से व्यक्ति अपने स्वभाव में स्थिर हो जाता है अन् प्रतेक वरत्ति या मॉडिफिकेशन ओफ माइंड क्लिस्ट और अक्लिस्ट होता है। चटे सूत्र में उन्होंने पाचों वरत्तियों को समझाया प्रमान, विपर्य, विकल्प, निद्रा और सम्रति। अब ये सब वरत्तियों तो हुनने जान ली पर इनको रोकें कैसे। तो बारवे सूत्र में उन्होंने बताया अब्यास और वेराग्य से चित्त की वरत्तियों का निरोध होता है। अगर आप अब्यास करें और वेराग्य रखें तो फिर ये अब्यास क्या है तो तेरवे सूत्र में उन्होंने बताया कि चित्त की वरत्तियों को रोकने के लिए बार बार यतन करना ही अब्यास है। ये अभ्यास द्रड कब होता है तो चौदवे सूत्र में वो बताते हैं दीरगकाल का निरंतर शुरद्धा पूरवक सेवन किये जाने पर अभ्यास द्रड हो जाता है ये अभ्यास समझ में आया फिर वेराग्य क्या है तो पंदवे सूत्र में उन्हें बताया देखे देखे और सुने गए विश्यू, सरवधात त्रश्नारहित, चित्त की, जो वशिकार नाम की अवस्था है, वही वेरग्य है, जब हम इंद्रियों और जो भी हम देख सुन रहे हैं, उसमें हमारी त्रश्ना समाप्त हो जाए, ऐसा चित्त वशिकार है, वेरग्य की परमवस्था क्या ये तो एक अवस्ता है पर परम अवस्ता क्या है तो सोलवे सूत्र में हूं बताते हैं पुरश के ग्यान से मतलब आत्म ग्यान से प्रकति के गुड़ों में तरशना का पूरा भाव हो जाना प्रकति में पूरी तरशना समाप्त हो जाना इसको परम वेराग्य कहते हैं ये सोल से क्या होता है सत्रवे सूत्र में उनने बताया वितर्क विचार आनंद और अस्मिता इन चारों के संबंद से युक्त चित्वरत्ती का समाधान शांत हो जाना संप्रग्यात योग या समाधी कहलाता है तो जब हम वशिकार वैरागी की स्थिती में आ जाते हैं तो उसके से जब चित्व शांत होने लगता है तो जब ये चित्व इन चारों स्टेप से शांत होता है चार प्रकार की समाधी जिसको समापत्ती कहते हैं उससे जब ये शांत हो जाता है तो इसको संप्रग्यात योग कहते हैं अब संप्रग्यात योग प्राप्त करने के बात क्या हो आज यहां से शुरू करेंगे सूत्र 18 चलिए सो दोस्तों हमने इस आगे जाने से पहले quick understanding फिर से बात करें इन चार जो steps हैं समप्रग्यात समाधी की समप्रग्या इसका मतलब किसी external add से समाधी लेना किसी मदद से हम समाधी में उतर बाया ध्यान करें ठीक तो यह चार steps थी हर step को दो-दो part में बाटा गया था आपको अच्छे से याद है पिछले session में बात हुई पहली step इस सवितर्क उसमें हमने देखा सवितर्क और फिर निर्वितर्क इसके भी दो भाग थे सवितर्क मतलब gross object जिसको छू सके हमने बताया था whole सवितर्क है उसकी गंध निर्वि तर्क है ये दो फिर जब हम object से उपर निकलें तो subtle हो जाए सविचार समाधी तो इसके भी दो पार्ट थे सविचार और निर्विचार इसी तरह से कोई विचार दिमाग में आता है तो वो भी उस विचार में घटनाय सामने आने लगती हैं लोग सामने आने लगते हैं तो जो शब्द अर्थ और ग्यान जब उस विचार का आने लगता है तो हम उसको बुलते हैं साविचार जब शब्द अर्थ और ग्यान भी हड़ जाता है केवल विचार रहता है तो हम क्या कहते हैं हमने पिछली बार इसका meditation भी किया केवल वो आनन्द या वो feeling of gratitude रह जाए तो और उसका वो भी दो प्रकार की सानंद आनंदानुगत सानंद जब आप उस bliss को महसूस करें वो जो आनंद है आनंद मैं कोश में रहे हैं पर आनंदानुगत मतलब उस आनंद के भी अब आप साक्षी बने उसको भी दूर से देखें यह आनंदानुगत समाती है दीरे दीरे हम और डिस्टंस करते जा रहे हैं कि वेराग ये बढ़ता चला जा रहे हैं और दूर होते जा रहे हैं सबसे और इसके बाद सास्मिता ये चौथा चरण है और दूसरा चरण अस्मिता नुगत ये भी दो परकार की होगी सास्मिता और अस्मिता नुगत सास्मिता मतलब जब म पीछे ही छुड़िया है बस मैं अपने अस्तित्व पर फोकस करूँ तो इसको मैं कहूंगा सास्मिता पर जब मैं मेरे अस्तित्व को भी सेपरेट न देख पाऊंगा अस्मिता नुगत मैं उस अस्तित्व से भी परे चले जाओं आइनिस का भी निरोध हो जाओं इस पूरे भ्रमान के साथ में एकाकार हो जाओं मेरा कोई सेपरिट एक्सिस्टेंस नहीं बचाओं ये चरम है समप्रग्याद समालेगा तो अब हम इन आठो चरण को क्या बोलेंगे सावितर्क पहला निर्वितर्क दूसरा तीसरा साविचार चौथा निर्विचार पाच्वा सा आन दंदानुगत सात्वा सास्मिता और आठवा अस्मितानुगत अस्मितानुगत मतलब मैं पूरे ब्रह्मान के साथ एक हो जाओं अब मेरा सेपरिट एग्जिस्टेंस ही नहीं बचाओं नो सेपरिट आए आए आएम वन विद इस इनिवर्स तो इसको ये चरम हो गया संप् समप्रग्यात समाधी का जब इस कदर मैं सब के साथ एक हो जाते हैं तो रादवेश सब समाध को जाते हैं अगर जानदर और मैं एक ही हूँ अगर पेड़ और मैं एक ही हूँ तो जब सब कुछ मैं ही हूँ तो फिर रादवेश कैसे बचेगा इसको कहते हैं परम वैराग् तो इनसान में परम वेराग्य आ जाता है और यही से अब अगली यात्रा शुरू होती है तो परम वेराग्य एक milestone है यहां भई वशिकार वेराग्य से शुरू हुआ था संप्रग्यात समादी यह आठों स्टेज यह आठों स्टेज जहां खतम हुई तो इसको कहेंगे परम वेराग्य अब आज इसके बाद क्या होता है परम वेराग्य तो आ गया अब आगे क्या आज अब उसकी बात शुरू होगी बहुत खुबसूरत सुत्र अठारा हम बात कर रहे हैं पर हम वैराग्य के बात क्या जब हमने अस्मिता नुगत समाधी तक हम पहुँच गए है जब हम समप्रग्याद जितना भी किसी साधन से किया जा सकता है उस सब कुछ कर चुके है पर हम आपको ये बताएं पहले भी आपको पता है संप्रग्यात समादी को ही सब बीज समादी कहते है परम वेराग्य तो है पर अंदर बीज है कर वो फिर से प्रस्पुटित हो सकता है जेनरल जीवन में पूरी तरह से वेराग्या चुका है पर कहीं दूर, बहुत अंदर, गहराई में, वासना में, बहुत गहरी वासना में, कहीं कोई एक बीज है, संभव है कि वो फिर से प्रकट हो जाए, तो इसलिए ये संप्रग्या समाधी सबीच समाधी है, ये ध्यान रखें हैं, बीज अभी भी है, आगे बढ़ते हैं, सूत्र अठारा, विराम प्रत्यया अभ्यास पूर्वह, संसकार शेशह अन्यह, इसका शाब्देकर्थ है, विराम प्रत्यया के बार बार अभ्यास करने से, जब मान से क्रियाशान तो होकर, केवल संसकार शेशह रह जाते हैं, तो वह असंप्रग्यात समादी है इसका क्या मतलब देखिए अब शब्द आ गया है असंप्रग्यात समादी परम वेराग्य के बाद अब रास्ते खुल रहा है तो हुआ क्या वही आठो जो चरण थे जिसको हमने संप्रग्यात या सबीच समादी कही तो आब मारशी पतंजली कह रहे हैं जब इसके बाद इंसान लगातार अभ्यास कीजिए इसी तरह असमितानुगत को और अभ्यास कीजिए तो दीरे दीरे मन अप पूरी तरह से आपके वश में आ जाता है किसी भी तरह के भोग के प्रती नहीं भागता ठीक विराम लग जाता है पूरी तरह से इसको क्या कहते हैं विराम प्रत्याय यह फुल स्टॉप है अब मन नहीं भागेगा फुल स्टॉप ठीक पर याद रखने की बात है रुटीन में मन नहीं भागेगा पर कहीं दूर अंदर गहन वासना का एक भी जबी भी है पर ऐसे मन कहीं नहीं भागता है बिलकुल इनसान पूरी तरह से विराम विराम मतलब रिस्टॉइंट प्रत्याय मीन सेकंडरी कंडिशन तो मीन सम्थिंग जिस से रिस्टॉइन आ जाता है और इसी को हम क्या कहेंगे विराम प्रत्याय से क्या होता है परम विराग्य हो जाता है हम पहले बता चुके है तो विराम प्रत्याय क्या है जब सम्प्रग्याद समाधी को हम बार बार प्रैक्टिस करते है तो विराम हो जाता है फुल स्टॉप लग जाता है और फुल स्टॉप लग दे के बाद जो आता है ग्राम प्रत्य के बाद जो आता है उसको बोलेंगे परम वेरागी परम वेरागी हो जाता है लेख लेखे आप बिलकुल तयार है परम वेरागी का मतलब अब अभ्यास भी समाथ पिछले सेशन में कुछ लोगों ने बात की थी बस अब इस जगए बोर कोई अभ्यास दो का जब परम वेराग्य तक इनसान पहुंच जाता है तब मान से क्रियाएं समाप्त हो जाते हैं यही वो सूत्रे में बता रहा है पूरा मान से क्रियाएं समाप्त हो जाते हैं केवल संसकार शेश रहे जाते हैं संसकार का क्या है यह बिल्कुल वैसे है जैसे आप साइकल चला और साइकल के पैडल मारते मारते एकदम से पैडल मारना पंकर, कर्मा जीरो, अब कोई कर नहीं कर रहे है, आप पैर हवा में कर लिए, तो क्या साइकल एकदम से रुख जाएगी आगा, साइकल नहीं रुखेगी वह, क्यों हो, क्योंकि अभी तक जितने पैडल मारे हैं, वो जो उरजय दी हैं, वो तो पूरी एक्जास्ट होंगी, उतनी आगे तक आपकी साइकल जरूर चले, तो इसी तरह से, वो जो पैडल आपने इतने घुमा दी हैं, उसी को संसकार है, कौन से? कर्मा, जो हमने पिछले जन्मों में किये हैं, अभी हम मानसिक क्रियां हमने सीज कर दो, मानसिक क्रियां सीज होने का मतलब हम राग, द्वेश, शट, रिकू से उपर होगे हैं, अब ना दुख हो रहा है, ना सुक हो रहा है, ना सम्मान में खुशी हो रही ही, ना अपमान में दुख हो रहा है, ना राग है, ना द्वेश है, ना क्रोध है, ना हंकार है, कुछ नहीं है, पर जो पूर्व कर् मा वेदानता सीरीज में ठेंग कीजिए ठीक तो संचित और प्रारद कर्म जो पिछले जन्नों के हैं वो तो हम पे लागू हूँ ये बिलकुल वैसा है कि जिसने कोई व्यक्ति है जिसने बहुत गलत सालत चीजें खा लिये ठीक और आज सुबह से बिलकुल योगास ना करते बिलकुल नियमेट, डाइट, एक्सिसाईस, सब कुछ बच्छी बात है पर वो जो आपने पेट खराब किया है आपने अपना हाजमा खराब किया उसके रिपरकेशन तो खुछ दिन रहेंगे आपको तो यही है संचित और प्रारद कर्म जो हो चुका है ठीक संचित कर जो आप पहले कर चुके हैं, खटा कर चुके हैं, संचित कर चुके हैं, वो तो आपके लागू होंगे ही, तो केवल वही संस्कार बचते हैं, इसलिए कई लोग देखते हैं कि इतने बड़े-बड़े महान पुर्शों के साथ फिर ऐसा गलक क्यों हो जाता है, क्यों जहांगीर के प्रती क्रोध या द्वेश नहीं आया, उत्तर हैं नहीं आया, क्योंकि गुरु अरजन जानते थे, कि अगर मैंने राग द्वेश किया तो फिर से एक जन्म लूँगा इस जहांगीर से बदला लेने के लिए, इसी लिए गुरु अरजन देव नारास किसी से वो अपना कर्तब वे कर्म कर रहे थे, तो फिर इस से क्यों गुजरना पड़ा होने, वो तो इतनी महान विभूती थे, बिल्कुल सच बात, कहीं कुछ संचित कर्म रहे होंगे, जो वो एक्जास्ट करना चांगे, अब नहीं, अब इस वर्ल्ड ड्रामा में और नहीं, तो शीश उतारा जया, दिल्ली में, चांदी चौक में, औरंजेद के दुर्दान काल में, तो भी गुरुतेग बहद्दूर के मन में किसी के प्रती राग दूईश मता, वो अपने कर्तब वे कर्म कर रहे थे, क्यों नहीं पता था, मैंने जैसे ही नए कर्म क्रियेट किये, तो फिर मैं फिर से पैडल घुमाना चालू कर रहा हूँ, और फिर चक्र चालू हो जाएगा, अब मैं पैडल नहीं घुमाँगा, बस, अब जितना घूम रहा है, उसे घूम जाने का, इसलिए तो जब गुरु गोविन से जीए, दोनों बच्चे, दीवाल में चुनवा दिये तो भी उन्होंने कहा, मैं तो परम पुरुस का दासा, देखनाया, जगत तमासा, मैं करतव विकर्म करूंगा, अन्याय के प्रती युद्ध करूंगा, ये मेरा करतव विकर्म है, किम तो, राग, द्वेश, इर्श, अगर कोई भी मेरी शरण में आएगा, मैं उसको शरण ही क्यों ना हो, अब मैं कोई पैडल नहीं घुमाओंगा, तो केवल वो बता रहे हैं महरशी पतंजली, अब केवल, परम वेराग्य के बाद केवल वो पुरा नहीं घुमे हुए पैडल बचे रहते हैं, संचित कर्म और संचित कर्म का प्रारद मतलब वो हिस्सा, जो इस ज वो केवल बीज रूप में या संसकार रूप में रह जाते हैं, पिछली कुछ वरत्तियां कुछ मैनिफेस्ट हो सकते हैं, पर अब कोई नया कर्म नहीं, यही कारण है, महापुरुश्कों को जब आप धरती पे दुख भोगते देखते हैं, तो आप उनसे पूछें तो इस्तिती में नहीं हैं, वो परम वेराग्य की इस्तिती में, उन्हें दुख नहीं होगा, वो अपना कर्ताव कर्म जानते हैं और उनको पता है, यह वर्ल्ड ड्रामा है, गुरू गोविंग सिंह ने तो स्पस्ट कहा, कि देखना आया जब प्रम वेराग्य के दौरां, सबीज समाधी, अब हमने बोला कोई प्रयास नहीं, अब आप already you are there, पर वो बीज है, तो आप किसी external मदद की तो दोरोती नहीं बचे, you are in that state of mind, आप निरंतर समाधी में है, कोई external ज़रोती नहीं है, पर वो बीज अभी भी है, तो चुकि कोई external मदद नहीं चाहिए, तो हम ये बुद्धी से नहीं हो रही, आपके being से हो रही है, समग प्रज्याद, अब इसमें बुद्धी नहीं, अभी आपके being से हो रही है, fine, it's your being, आप ही है, आप एक हो गया है, समाधी से, पर बीज है, इसलिए से सबीज कहेंगे, चीब? तो आसमप्रग्यात सबीज समाधी को थोड़ा समझने ये कब आ रही है समप्रग्यात समाधी के बाद आसमप्रग्यात शुरू हो गई है पर ये पहली सबीज है तो इसके कुछ फीचर समझने चेतन मन की क्रियाएं नहीं होते मन में कोई क्रियाय नहीं होती फूल खिलता है आप देखते है फूल मुर्जाता है आप देखते है नई कार आती है आप देखते है कार का एक्सिरेंट हो जाता है आप देखते है मकान बनता है आप देखते है मकान तूर जाता है आप देखते है घर में एक व्यक्ति पैदा होता है, आप देखते हैं, एक व्यक्ति मर जाता है, आप देखते हैं, कोई क्रिया नहीं, विराम प्रत्य संभाव, ठीक है, मन में हलचल खतन, विचार नहीं, कोई विचार नहीं, आप साक्षी रहते हैं, अहंकार नहीं, कोई limited identity नहीं, आप इस भ्रह्मान के साथ एक हो चुक है प्रकतिला है द्वैत नहीं अपूर भ्रह्मान के साथ एक हो चुक है ठीप अचेतन मन में पूर्व संसकारों के बीज हाँ ये रहेगा चेतन में नहीं अचेतन में पूर्व संसकार रहे आत्मसत्ता का भाग हो आत्म सब्ता का भाम होँ जाएगा झीद आत्मा की प्रकति से पूर्ण सैयोग आत्मा self complete self realization नहीं होता है इसको मुक्ति या मोक्ष नहीं कह सकते है क्योंकि सबीज है यह तो आत्मा परमात्मा एक नहीं होती है झीद अभी आप प्रकती से एक हो चुकिए, प्रकती ले हो चुकिए, कमान्ड ओवर प्रकती, आप इस माया को समझ चुकिए है, तो इसके बाद क्या होगा, इसके बाद आपको पुनरजन मिलेना पड़ेगा, कितना सुन्दर शास्त्रों में कहा है, जिस प्रकार दुक्की लगाने वाले व्यक्ति को एक निश्चित समय के उपरांद उपर आके सांस लेनी ही पड़ती हो फिर नीचे जाता है, इसी प्रकार, आसम प्रग्याद सभीत समाधी वाले को एक बार तो जन्द लेना ही पड़त तो इस बीज को मिटाने है तो पुनर जन्द लेगा, पर वो जन्द अंतिन होगा, बस, सीस्ट, अब कुछ नहीं, अब कुछ नहीं, यही जो गुरू अरजन देव थे, गुरू तेज बहद्दूर, गुरुगोविन सिंग जी, वो बीज मिटाने के लिए आए, बस अब ज अब यह स्वता होगा, आप अलरीडी यू आर देर, बट कुछ संसकार शोच, तो अब क्या होगा, जिसमें व्यक्ति निर्बीज, असंप्रग्यात समाधी को प्राप्त हो जाएगा, वो पैदा होगा, और रामकर्शन परमंस की तरह, वो परमंस बनके चला जाएगा, भार्शी पतंजली आगे जोगते हैं, भव प्रत्ययो विदेह प्रकति लयानाम, विदेह और प्रकति लय, योगियों का उपयुक्त योग भव प्रत्यय कहलाता है, अब ये एक और इंट्रेस्टिंग और महत्पूर बातों में बोटाई, फिर से सुनते हैं, विदेह और प्रकति लय, योगियों का उपयुक्त जो अप्रोप्रियेट योग है उनके लिए, वो भव प्रत्यय हैं, किनके लिए विदेह और प्रकति लय, ये जो दो प्रकार के योगी हैं, इनके लिए जो अप्रोप्रियेट योग, वो भव प्रत्यय हैं, क्या मतलब ह वहाई इस बाद कर को जरा सोचें, चली फिर से वही सितार उटते है, संप्रग्याथ, हमने बताया था संप्रग्याथ में लेवल थी और फूर कौन से थे? सा आननद और आनन्दा अनुगत, और अंत्म क्या था? अस्मिता अनुगत, तो आप गोर से सुनी, यह जो आनन्द औ की आ चुके हैं इनको कहा जाता है विदेह क्या कहेंगे विदेह तो विदेह कौN है जो आनंदानुगत समाधी को साधे चुके हैं ठीक है वो उस ब्लिस को आनंद को दूर से देंकुए है ठीक है वो शरीर के परे तो पहले ही जा चुके है इसलिए वी देह कहलाते है littopングत पे आ चुके हैं अस्मितानुगत जो अस्मितानुगत को साथ चुके हैं इस पूरी प्रकती के साथ एक हो चुके हैं उनको कहेंगे प्रकती ले फिर से समझें जो आनंदानुगत को साथ चुके हैं उनको विदेह कहेंगे और जो अस्मितानुगत को साथ चुके हैं उनने प् तो थोड़ा सा इन दोनों को अंतर समझें. ये जो विदेह लोग होते हैं, ये बॉडी लेस. विदेह का मतलब ही भी बॉडी लेस. मतलब ये शरीर के होते होते भी शरीर से रिलेट नहीं ज़ाए. स्वामी राम जब जाते थे, कई लोग उन्हें पत्थर मारते थे, ऐसे ही कि उनके कपड़े देख के. ठीक. तो जब कोई उन्हें पत्थर मारते थे, तो स्वामी राम भी जोगों उससे लेखते थे. तो लोग बोलते थे, ये हस क्यों रहे हैं, पादल हैं. तो स्वामी राम कहा रहा थे मैं देखके हसरा हूं कि देखको इसको कैसी मार पड़ रही है वो कभी भी नहीं कहते थे मुझे मार पड़ रही है तो उन्हें पता है इस शरीर को हो रहा है वो कभी वो ये नहीं कहेंगे कि मेरा मन दुखी है इस शरीर का मन दुखी है इसका मन दुखी है इस शरीर को बीमारी है ये इस शरीर के पिता है ये शरीर की मा है ये शरीर की पत्नी है ये शरीर के बच्चे है ये होता है विदे ये शरीर का घर है और वो ये बोलता नहीं है वो इसको जीता है आनन्द को दूर से देखता है आनन्दा अनुगत उपाधी मतलब जितने भी इंस्टूमेंट्स हैं शरीर इंस्टूमेंटी उसको डिया डिस्ट्रॉइट फर हैं उसके लिए खत्म हो जुए फिजिकल बॉड़ी से वो रिलेट नहीं करता है जैसे एक मटखे के पानी को अगर आप समूदर में डाल दें तो को समय बाद मटके का पानी समूदर के पानी से मिलजाता है और उसकी सेपरेट आइजिटिटी बॉड़ी आईजिटी कटम हो नहीं तो आनंद में कोश में रहता है ऐसे लोगों को हम कहते हैं विदेह ये जीते हैं इस तरह का जीवार राजा जनक को कहा जाता था विदेह विदेह का मतलए ये शरीर और शरीव के संबंदित हर चीज को मैं दूर से देखता हूँ मैं खुद को उससे डिफाइन नहीं करता ना जाती से ना लिंग से ना वर्ण से ना धर्म से ना रिष्टों से ना नातों से ना परिवार से ना गोतर से किसी से नहीं मेरा ना कोई गोतर है याद कीजिए निर्वान शटकल चलिए आगे ये हो गया विदेह फिर प्रकती ले कौन है विदेह शरीर के परे हो चुका है ठीक पर प्रकती ले जो असमितान उगत से उसने वो समाधी साध ली है उसकी consciousness इस प्रकती से ले हो चुका प्रकती ले हो गया है ठीक dissolved in the matter he has conquered the nature वो इस माया को समझ गया है वो ये जानता है कि वो एक ही है जिसका इसारे हूँ मैं ही तो वरक्ष हूँ और मैं ही जानवर हूँ महरास्ट के महान संत ग्यानदेजी जब वो बहुत छोटे थे उनका नाम ग्यान था तो वहां के कुछ पंडित चिरते थे और वो उनको यग्योपवित नहीं करने देना चाहते थे तो उन्होंने तो वहीं जब बात चल रही थी उनके पिता जी रिक्विस्ट कर रहे थे कि ग्यान का यग्योपवित करने दीजिया पंडित मना कर रहे थे अच्छा नग रास्पे से एक भैस को एक आदमी हंटर मारता हो ले जा रहा था बैसे को और कह रहा था हंटर मारता हो चल ग्यान चल भैसे का नाम ग्यान था अच्छा ज्यादा उमर नहीं थी यग्योपवित मतलब पांच साथ साल के थे ग्यान देव जी छोटे से थी तो उन भ्रहमणों ने हसी उड़ा आते हुए कहा ये बैसा और तुम में कोई अंतर नहीं है पर ग्यान देव जी तो प्रकती लैथ है उन्होंने कहा आपने सही कहा मुझ में और बैसे में कोई अंतर नहीं है उन्होंने तो तोहीन के रूप में कहा था और ये कहके उन्होंने आख बंद कर ले ग्यान देव जी और जैसे उन बैसे पे मारा, उस आदमी ने जो बैसे को लेके जा रहा था, ग्यान नाम के बैसे को, अच्छानक उनकी पीट पे निशान आ गया जैसे किसी तेज मारा, तो जितने मी भ्रहमन थे चकित रहे गया, ये होता है प्रकतिला होना, एका कार होना, रमन महर्शी कहा करते थे, जब उनसे कोई कहे कि दूसरों से कैसे वहवार किया, तो रमन महर्शी मुस्कुरा के कहते थे, कोई भी दूसरा नहीं है, कोई है ही नहीं दूसरा, ये प्रकतिलाय की भाशा होती है, भगवान प्रिश्न गीता में कहते हैं, अध्या 5, श्लोक 18, अ गाए, हाती, कुटा और चांडाल जिसको समरूप नहीं है, जो चारों को एक जैसा देखे, कितनी बड़ी विचारों तेजक श्लोक है ये, जो कुटे को और भ्रहमन को एक जैसा देख सके, भ्रहम को दोनों में देख सके, जो चांडाल और भ्रहमन में भ्रहमन को देख सके जो गाए और पुत्ते में भ्रह्म को देख सके जो सब में भ्रह्म को देख सके वही ज्यानी है प्रगवान कृष्णी कहते है प्रकती लए सब में मैं हूँ ठीक कारण में लए हो जाता है Dissolve in the cause Mother Teresa हर व्यक्ति का दुख मेरा दुख वो कहती थी कि इस दुनिया में प्रेम करने के लिए समय नहीं मिलता पता नहीं लोग नफरत के लिए कहां से समय निकाल लेते हैं सच बात है प्रकती लए कौन है डेसं इवन आइटिफाय विद्वाइ जा चुके है विदे हैं ब्यांड दे बॉड़ी पर प्रकती ले माइंड के भी बरे वो एक हो गए इस पूरे भ्रमाण से इमोशन, फीलिंग, सब कुछ पीछे चुक चुके है और वो एकाकार है उस पूरी प्रकती से एक हो गए तो ये दोनो संप्रग्याद समाधी है हमने आपको बता चुके है ये उसी के चरण है इस संप्रग्याद समाधी को जब और प्रक्टिस करते है तो क्या होता है विराम प्रत्य आता है हम ये बता चुके हैं विराम प्रत्य से क्या होता है परम वेराग्याद आता है परम वेराग्य ज़ुस्तिती है वहाँ अभ्यास समाप्त हो जाता है और वहीं से आसंप्रग्यात सबीज समाधी शुरू हो जाती है ठीक पर आसंप्रग्यात सबीज समाधी के बाद एक जन तो लेना ही पड़ता है उस बीज को खतम करने के लिए उसको जलाने के लिए तो जब कोई व्यक्ति इस तरह म्रत्य को प्राप्त होता है आसम प्रग्यात सबीच समाधी में ठीक तो सूत्र में क्या कह रहे हैं वो फिर से देखे हैं अब फिर से सूत्र पढ़ते हैं विदे और प्रकतिले योग मतलब यह जो दोनों प्रकार के जो योगी है इनके लिए यो उप्युक्त योग है वो भव प्रत्य है और यह योग हमें पता है आप में से बहुतों को और हम सब को बड़ा पसंद आने वाता है ठीक है यह बड़ा इंट्रस्टिंग योग है भव प्रत्य है इस योग का नाम ठीक है भव प्रत्य है तो क्या कह रहेंगे कि जब प्रग्यात सभी समाधी वाला व्यक्त ही मर जाता है और फिर जब वो जन्म लेता है तो जन्म से ही वो किस योग में होता है भव प्रती है भव का मतलब बर्त पैदा होना या बिकमिंग बनना होना प्रत्य का मतलब secondary, जो उसके बाद आता है, pre-existing conditions, ठीक है, इसका मतलब जो पैदा होना जिसकी condition है, बस एक ही condition है कि आप पैदा हो जाओ, तो उस व्यक्ति के लिए बस एक ही काम इस काइनात में बचता है कि एक बार पैदा हो जाओ, बस, ठीक, तो महरशी पतंजली अदुभव से कहते है कि इस व्यक्ति को पैदा होने के अलावा कुछ नहीं करना होता है, है ना interesting, it is called accomplished by birth, बस उसको पैदा होना है, बाकि वो सब अपने आप accomplished हो जाता है, accomplished by birth को भववप्रत्य कहते हैं, what is भववप्रत्य है? accomplished by birth पाई जो पैदा होते ही accomplished है वो होगा भव प्रत्य है ये किन कुलों के लिए होता है विदेह और प्रकतिले ये लोग जब इस दुनिया से जाते हैं तब एक बार फिर से आते हैं और उस समय भव प्रत्य होता है क्या मतलब ये जब पैदा होते हैं तो अचेतन मन में बीज संसकार के साथ फिर से जन्द पर ये अंतिव जन्द में होता है ये प्रकतिले ही पैदा होते हैं इसलिए इन लोगों के बच्पन का पूरा जीदत में आपको ऐसी ऐसी घटना आज मिलेंगी बड़ी इंट्रस्टिंग घटना है आपको इन वहां लोगों के बच्पन के बारे बेँ पढ़ने को मिलेंगी क्योंकि ये प्रकतिले ही पैदा होते हैं जैसे गुरू नानक वो प्रकतिले ही पैदा हुए थे उनको उनके पिता जी पैसे दे कि जाके व्यापार करो तो 20 रुपे दिये उनके पिता जी ने कि जाके व्यापार करो तो वहां रास्ते हों कुछ लोग भूके मिले उन्हें पैसे उन्हें खाना खिला दिया हो प्रकतिले तेरी भूक मेरी भूक तू भूका तो मैं भूका प्रकतिले, सब कुछ तेरा, प्रकति का, तेरा तेरा, नाना जी के जीवन का ये महत्पुन अध्या था, तेरा तेरा हो हमेशा कहते हैं, सब कुछ तेरा है, सो ये जो है, प्रकतिले ही पैदा होगी, इसलिए बच्छमन में उनको ऐसी ऐसी घटना है, आपको उनकी सुनने को अक्सर मिलती होती है पर ये जनरली चार-पांच साल बाद मैनिफेस्ट होना शुरू होती है एक गम से ही मैनिफेस्ट नहीं होगी क्योंकि थोड़ा-थोड़ा उनको भी समझ विक्सित करने में समय लगता है पर चार-पांच साल के अंदर ये मैनिफेस्ट होना चालू हो जा इनके संचित और प्रारब्ध कर्म भी मेनिफेस्ट होंगे। जो पैडल घुमा के छोड़ दिया है वो घुमेगा। पिछले अगर कोई कर्म बचे होंगे तो वो एक्जास्ट होंगे। और दूसरा जो पूरी उपलब्धिया रही है इतने जीवन की। लाखों जीवन की पड़ी है। बैठे थे तो बैठे ही रह जाते हैं। चोटे से ना लगए। ऐसे कैसे ध्यान लग जाता है इस बच्चे का। वो बच्चा नहीं है। वो प्रकति लयाए पैदा हुआ है। भाव प्रकत्य है उसका। उसको किसी योग साधना की जूरूत नहीं है। और के लिए उनके मन में आया परमात्मा क्या दिखा रहा है कि क्या हो रहा है पर अचानक उन्हें फिर से याद आ गया यही करने तो मैं आया हूँ यहाँ अगर फिर द्वेश हो गया रोमन के प्रतीब पिर आना पड़े पिर तो सारा जन्मी वसूल हो गया तब फिर जीजस ने पिर का कि परमात्मा इन्हें माफ कर दो कुछ मेरे मन में इनके प्रतीब है यह भी मुझे प्रिया है यह नहीं जानते है क्या कर रहे हैं फोगिब दें यह क्यों हुआ इतना कस्टकारी क्रूसिफिकेशन संचित कर रहे हैं ठीक पर कई लोग इसको कैसे परिभाशित करते ह हो अच्छे लोगों के साथ कितना बुरा हो रहा है बुरा नहीं हो रहा देयर फिनिशन फाइन जीजिस कहते है यह नائस गायस फिनिश लास्ट अच्छे वेक्ती आक री में खटब करते हैं तो यह फिनिशन अड़ राम करशन परमंस का गला दर्द होता था ठोड़े की तर दर्द दे रही तो वो भी मुस्कुरा के कहते थे जब दर्द नहीं हो रहा होगा थै कि नरेंद्र माता मुझे बुला रही है ये शरीर कैसे तो जाये का ला ला उसको गला रही है गल जाने दी इसको और मैं जाने का बड़ आई तुझे सिखाने के लिए ही तो रुका था, तुझे भी सिखा दिया, अब बचा क्या है, हमें देख के लग रहा है कि देखो अच्छे उनके साथ कितना गलत हुआ है, गलत कुछ नहीं हो रहा हूं उनके साथ, बस वो अंतिम संचित कर्मों को निट्रलाइज कर रहा है, शंकर की उनकी जब बेटा हुआ, बच्चा हुआ, बेटी हुई, तो बेटी होने के कुछी समय बाद माता की मरत्य होगी, मतलब उसकी पत्नी उनकी पत्नी की मरत्य होगी, उसके बाद पूरा जीवन भर बेटी को अकेले उन्होंने बढ़ा किया, बेटी की जब शादी की, जब जमाई आये उनका नाम हरी था तो जमाई की हत्या कर देगी गर्दन काड़ देगी जमाई पैदा हो कि कुछ समय बाद माता की मरती है कुछ समय बाद बेटी होने के कुछ समय बाद पत्नी की मरती है बेटी को बढ़ा करें तो जमाई की कतल अब देखा जाए तो जीवन दुख से भरा है पर अगर आप शंकर देव का जीवन देखेंगे तो क्रतग्यता से भरा है क्योंकि उनको पता है अब मैं इस चक्र में नहीं पढ़ने वाला है यह ड्रामा अब और नहीं पिरियर्ड फुल स्टॉप शंकर देवी वो है जिनोंने भागवत का प्रसार पूरा असम में किया है आज असम में जो भागवत के संबन्द पे डांस दिखते हैं उस अब शंकर देव जी की क्रपा है उनकी कॉंट्रिबीशन नर्सी महता इनके जबे पांच साल के थे नर्सी महता इनके माता पिता की मत्ती हो गई पांच साल भाई भावी ने बढ़ा किया भावी और भावी को कोई बच्चा नहीं था तो भी भावी इनको पसंद नहीं कर देए आप कल ना कर सकते हैं रोटी फेक फेक के देती थी औ उससे बहतर तो कुट्ते हैं नर्सी महता फिर जब इनकी शादी हुई उसके बाद इनके पुत्र की मरत्ती हो गई इनकी पत्नी की मरत्ती हो गई इन्होंने ही तो महामगीत लिखा है वैश्नव जन तो तेने कही है पीर पर आई जाने रहे जो महत्मा गांधी का फेवरिट हों था नरसी मेहता पर अगर आप नरसी मेहता से पूछेंगे तो उनका जीवन क्रतग्यता से भरा हुगा था हुगा था फुल ओफ ग्राटिटेट हम लोग देखते हैं दूर से इसलिए हमें लगता है कि यार ये क्या हो रहा है, बुरा हो रहा है, ये बुरा कुछ नहीं हो रहा है, पर्फेक्ट हो रहा है, जो होना था वही हो रहा है, in fact वो चाहते ही कि यह हो, और इससे घुजर कि अगे पढ़ें, संचित और प्रारद करम, रहेंगे महापुर्शों के भी जीवने, but they have complete control over their mind mental activities पर ये महापुरुष अपने mental activities को पूरी तरह से control रखते है ये सब को ईश्करपा प्रभू इच्छा मांगे सुईकार करते है कर्मा won't control दें अब कर्मा उन्हें control नहीं कर सकता कि उसने मेरे साथ बुरा कर रहा तो मैं दुएश कर लेगा वो किसी से दुष नहीं करेंगे जो बुरा करेगा उसको भी प्रेंगा because उनको अब कोई कार्मिक एकाउंट नहीं create करता है won't control the way they think अब उनके कर्मा उनके सोच को प्रभावित नहीं करेंगे अब वो निर्धारित करेंगे उन्हें कैसे कर्मा है तो कर्मा कर्मा मतलब वही संचित कर्म या प्रारद won't have any impact on their actions प्रारद कोई भी स्थिती आजाए वो स्थिती उनके सोच को नहीं बिगाड सकते क्योंकि वो प्रकतिला है वो नय कर्म निर्मित ही नहीं करते they are very particular about it absolutely absolutely birth control तो no mental modifications अब जन्द आना ही नहीं और बिलकुल साक्षी भाव होके neutral होके सब कि देख रहे हैं और इस साक्षी की अगनी में कर्म बीच को बस्व करते हैं जो बचा हुआ कर्म बीच है वो भी बस्व करते हैं और इससे निर्बीज आसंपरग्यात समाधी को प्लब्द होते हैं सौ आत्मान वूती करते हैं जिसको सूत्रतीन में महारशी पतंचरी में बता है सौ में स्थापत होते हैं और इसी को कैवल भाव कहते हैं मुक्ष प्राफ्ट करते हैं इस तरह की इनकी जर्मी होता है इसको भाव प्रते कहते हैं खुबसूरत चर्मी और यही वो लोग होते हैं फिर जिनकी हम कहानिया पढ़ते हैं भगवान कृष ने यही तो कहा है कि योगा रूर जब अरजुन घबराता है याद कीजे चैप्टर सिक्स में अरजुन कहता है कि मैं यह जो सीख रहा हूँ आप जो बता रहे हैं कहीं ऐसा तो नहीं कि मैं कहीं का न रहूँ ना समाज का रहूँ ना अध्यात का रहूँ तो कृष्ण हमेशा कहते हैं मेरे भक्त ना प्रडश्यती उनका पतं कभी नहीं होता तुम बादलों की तरह कभी नहीं बिखरोगे जो कुछ तुमने सीखा है याद कीजिए भगवत गीता अध्याइच छे श्लोक 43 एसे व्यक्ति योगा रूड जो होते प्रकतिले जो होते वो प्रकतिले शब्द यूज नहीं करते है योगा रूड शब्द यूज करते है पर मतलब एक यह है ये लोग ग्यानवान योगियों के पुल में जन मिले भगवान करश्च बोलते हैं गीता चेप्टर 6 वर्स 43 ग्यानवान योगियों के करते हैं ठीक जैसे महर्शी अर्विंद अर्विंद महर्शी इनके पिताजी बंगाल के बहुत बड़े डॉक्टर थे बहुती दयालू बहुत अच्छे व्यक्ति परोपकारी व्यक्ति थे इतना परोपकार करते थे कि इतने अमीर होने के बाद भी कई बार उनके खुद के पास अर्विंद जी के पास खर्च करने के लिए पैसे नहीं बचते रहे ऐसे योगियों के घर कुली इन अच्छे लोगों के घर जद्ध होगा शंकर देव जो है जिनके बारे में हमने बताया असंद के उनके पिताजी शिरोमणी थे शिरोमणी मतलब विद्वान महांद्रा एक सत्ता संपन्द वेक्टी उनके घर शंकर देव का जद्ध हो ये ज्यान देव जिनकी बात हम कर रहे इनके पिताजी थे विठ्थल पंथ ये विठ्थल पंथ तो बच्पंथ से ही सन्यास लेना चाहते है गर छोड़के भाग गए पिताजी पकड़के लाइज़ा बरदस्ती शादी करी शादी करने के बाद उनके सन्यास की प्रवत्ती इतिनी तेज थी विठ्थल पंथ में कि शादी करने के बाद फिर से भाग गए और जब शादी करने के बाद भाग गए तो उसके बाद वहाँ गुरू को भी जुट बोल दिया कि मेरी कोई पत्नी नहीं है और वहाँ सन्यास ले लिया फिर बाई चांस गुरू को पता लग गिया तो गुरू ने वापस घर बेजा कि नहीं तुम पहले ग्रस्त आश्रम पूरा करो विट्टल पंद को फिर विट्टल पंद के चार बच्चे हुए अब ज़रा नाम सुनियन बच्चों का आपको समझ में आ जाएगा कि विट्टल पंद के अंदर कितनी तीव रिच्छा थी सन्यास की इनके चार बच्चे थे पहले बेटे का नाम रखा निव्रती दूसरे का नाम लिखा ग्यान तीसरे का सोपान मतलब चरन और चौथे का मुकता लड़की का नाम तो निव्रती, ग्यान, सोपान, मुकता था कि वही चीज बार-बार याद आती रहे तो ऐसे विट्छल पंद के घर ज्यानदेव का जन्म जिन्होंने बाद में ज्यानेश्वरी लिखी जो मराठी में गीता उनका नुवात करा हो गया जगनात मिश्री जी के घर किसका जन्म हुआ निमाई का जन्म हुआ जगनात मिश्री जी भी बड़े विद्वान थे उनके दो बच्चे थे जगनात बेटे सन्यासी हो गए छोटे बेटे थे निमाई और इनको डर लगता था कहीं ये भी सन्यासी ना हो जाए और हुआ वही निमाई भी सन्यासी हो गए और बताए निमाई का नाम क्या है आप सब अच्छे से जानते हैं इस सेशन में ऐसा कोई नहीं है जो निमाई को न जानता निमाई को सन्यासी होना था हो गए उनको हम चैतन महाप्रभू के नाम से जानते हैं देखिए उनका जन्म ही ऐसे घरों में हो जहां उन्हें ऐसा माहौल मिलना शुरू होता है फिर भगवान कृष्ण फिर गीता में चैप्टर 6 वर्स 43 में बोलते हैं याद कीजिए और पढ़ना इस बारे में भगवान कृष्ण फिर बोलते हैं चैप्टर 6 वर्स 43 वहां पूर्वदेह से संग्रह किये गए बुद्धी संसकार को अनायास ही प्राथ कर लोग तो ये लोग जो होते हैं ये पूर्वदेह पिछले जन्मों में चुकी हो संप्रग्यात समाधी हो चुकी थी प्रकपिलय हो चुके थे परम्वेराध्य हो चुका थे अब तो केवल एक जन्म बाकी था तो ग्यान देव बहुत चोटी सी उमर में गीता पढ़ने लगे थे बड़े होके ज्यानिश्वरी लिग दी शंकर देव बहुत चोटे थे तब से भागवत पढ़ने लगे थे बाद में पूरे असम में भागवत उन्होंने प्रचार किया नर्सी महता आठ साल तक बच्पद में गुंगे थे पहला शब्द एक ग्रशीद ने उनके कान में बोला राधे कृष्ण और एक दम से उनके मुझ से निकला राधे कृष्ण आ उनके घर में एक संता है और उन्होंने उस छोटे आप घर में भी करके देखिए यह बड़ा इंटरस्टिंग एकसरसाइज है चोटे बच्चे जो स्क्रॉल करते हैं बुटने बुटने चलते हैं उनके सामने खूप सारी चीज़ें जमा दिये उस फूल रग दिये भागव रग दी खिलोने रग दिये बहुत सारी चीज़ें रग दिये और बच्चे को बीच में छोड़ दिये अब देखते हैं बच्चा किस तरफ बढ़ता है चैतना महाप्रोव इतने चोटे थे स्कुरॉल करके भागवत की और चले है और भागवत से खिलने लगई भागवत ग चैतने महाप्रोव हरी शब्द जब छोटे थे हरी शब्द सुनके नाचने लगते थे और फिर इनकी भी जब शादी हो गई तो इनने भी भगवान बुद्ध की तरह घर छोड़ा था इनकी पत्नी जब सो रही थी तो सोते सोते उनको छोड़के निकल गयते आदी जब छोटे थे बच्पन से मा को कहते थे मा मुझे संयास लिना मा मुझे संयास लिना मा लेने नहीं देती ये बात कहां से आती थी तुनके दिमाने भववप्रत्या है सभावी प्रूप से स्वतहा आती है और फाइनली व्यक्ति माँ पहुंची जाएगा ताएं बाएं करके आप कितना ही रोक लें वो पहुंचेगा वहीं क्योंकि उसके जन्म का ही कारण ही हुई है एक बार शुक्राचा पहुए नहा रहती है एक मगरमच्छ ने पैर पकल लिया हुँगे अब मगरमच्छ ने बच्छे को पकल लिया अप तो खेल खतर हो उनकी माँ वही थी तो उन्होंने माँ से चिला के बोला मा आप तो मैं वैसे ही मरने वाला हूं आप मुझे सन्यासी होने का अनुमती दे दीजे ताकि कम सकम मैं सन्यासी होके मर सकूँ मा की भी करुणा से आंसु निकला है माने बोला हाँ बेटा तू हो जा सन्यासी तुझे जो करना कर जैसे ही माने बोला हाँ बेटा तू सन्यासी हो जा मगर मच पैर छोड़ के चल दिया सारी काइनात conspiracy करती है उस प्रकतिले को वहाँ ले जाने के लिए जहां के लिए वो आया है कभी-कभी तो कोई बुद्ध होता है कभी-कभी तो धरती पे ऐसे लोग आते है इसलिए सब कुछ वैसा अदूरूप होने लगता है कभी-कभी तो धरती पे मीरा आती है पांस साल की उमर में किसी का प्रोशिशन निकल रहा था शारी की बारात निकल रही है चोटी सी मीरा ने मा से पूचा मेरा दूला का है मा ने भगवान कृष्ण की मूर्थी के सामने ले जा के खड़ा कर दिया यही यही तेरे दूले है बस उस दिन से मीरा कृष्ण प्रिया बन गई पूरा जीवन उन्हें जहर पिला दो पांच साल के बच्चे में इस तरह का लगाओ वेंकर रमन सोला साल के थे उनके घर एक महमान आया खाना खाते खाते महमान से पूछा उनके पिता जी ने कहां से आया है तो महमान ने बताया मैं अरुना चलं से आया पता नहीं क्या हुआ बेंकर ड्रमन को अरुना चलं और और बताओ मुझे इसके बारे में अरुनाचलम उन्होंने नहीं सुना था पर उस शब्द उनके कामों में ऐसा गूजने लगा कि उन्होंने फिर जीवन का लक्ष बना दिया मुझे अरुनाचलम ही जाना है आपको पता है घर से पैसे चोरी करके भागे अरुनाचलम जाने के लिए इस कदर होता है भवप्रत्य और उनको आज आप रमन महरशी के नाम से जानते हैं ये पैदा कहा हुए थे इनका घर मदुरई में मंदिर से और इनका घर पास-पास घर से मंदिर से लगा हुआ थे ऐसे माहौल में ये लोग पैदा हो रामानोजन सोला साल की उमर में तो पूरा वेद अध्यन कर दिया था क्यों क्यों कि इनका घर श्री पेरंबूर मंदिर में था ये मंदिर में पैदा होके मंदिर में बड़े हुए भगवान करशन कहते हैं गीता ने ये ऐसे ही जगे पैदा होंगे जैनों के जो 19 तीर्थंकर हैं मालीनात शीज़ फीमेल और प्रॉब्ली फीमेल तीर्थंकर वो बच्पन से उनमें वो अध्यात मिंदों थै तो ऐसे अ कि संसकार के बल से इस जन्म में संसिध्धी को प्राप्त करेंगे भगवान करिशन बोल चुके कि अनेक जन्मों के संसकार के बल से इस जन्म में संसिध्धी को प्राप्त करेंगे और संपूर्ण शुद्धों के परंगती को प्राप्त करेंगे ये होगा भावपरत्त है इ स्वताह उस यात्रा पे बहेगा आइडेंटिफाइ कीजिए वो किसलिए आया है उसके जीवन के उद्देश क्या है और धीर धीर उसको उस तरफ बढ़ाईए मदद कीजिए उसके क्योंकि आप नहीं करेंगे तो भी जाएगा वो वही और ये बात केवल महान विबूतियों पर ही लागू नहीं होती हम सब अपनी अपनी वासना वाशाते हैं वो वासना पूरी करने ही लिए ही तो हमाएं हैं उसको निर्बीच करने के लिए पर भवव प्रत्यवालों का केवले एक छोटा सा बीच बचता है हमारे बहुत सारे हम लोगों के शायद पूरी फसले चाहोगा बस वो उखाड़ जाते हैं तो इस तरह से हम देखते हैं जंगलों में जब खर्पतवार को उखाड़ा जाता है तो यह क्या करते हैं खतपरपार को उखाड़के उसकी जड़ उपर करके उसे सुखाते हैं क्योंकि जड़ नीचे रहे गई तो फिर से पनव जाई तो जड़ उपर रहता है मूँ नीचे तब वो सूफती है खर्पद्वार खेतों में बस यही है भव पुरत है तो जड़ सुखा देती है अंते खत्र है श्री व्यास और वाचसपती मिश्रा कहते है म्रत्यों के उपरांत विदेव प्रकतिले देव हो जाते हैं अब कई लोग जब म्रत्यों हो जाती है जिनकी जो विदेव प्रकतिले थे तो देव बन जाते हैं वही देव हैं और वो आनंदमाय स्वर्विस से धर्तियों की प्राणियों की मदद करते हैं तो ऐसे लोग जो अ अपना एक बीज खतम करने के लिए, निर्बीज होने के लिए, वो अभी उपर है, वो हम सब की मदद कर रहे हैं, जब आप ध्यान लगाते हैं, तो कई बार जब आपका ध्यान गहरा लगता है, तो जानी है उन्होंने मदद की है, कई बार जब आपको अध्यन करते हैं और आ जिस्कती मिश्रत देखे हैं सुन्दर सूत्र सूत्र उन्मिस अब आगे बढ़ेंगे सूत्र बीस में सूत्र बीस में आगे बताते हैं महर्शी पतंजली श्रद्धा वीर स्मरति समाधी प्रज्या पूर्वक इतुरे शाम इसका क्या मतलब होगा इतरे शाम इतरे शाम का मतलब इनके अतिरिक्त इनके अलावा दूसरे इतरे शाम दूसरे कौन जो ना तो विदे हुए ना प्रकतिले हुए मतलब वो लोग योगा रूड नहीं थे योगा रूड नहीं हो पाए शायद हम लोग जो योगा रूड नहीं हो पाया इत्रेशा वो बाकी लोग तो बाकियों को क्या होगा वो अगले श्लोप में बता रहे हैं ताकि हम लोग hopeless नहों इत्रेशा बाकियों के साथ क्या होगा बाकी योगियों को श्रध्धा, वीर, स्मरती, समाधी और प्रग्या आधी उपायों से आसंप्रग्यात समाधी की तरफ ओबढ़ेंगे तो बाकी लोग कैसे आगे पढ़ेंगे वो श्रध्धा, वीर, स्मरती, समाधी और प्रग्या पूर्वक मतलब ध्यान दीजे, इनको भवप्रत्य नहीं मिलेगा, इन्हें प्रियास करने पड़ेगा तो इसको क्या कहते हैं? उपाय प्रत्य उपाय प्रत्य किनके लिए है? जो योग भरस्ठा है योगारूर नहीं है, विदेह नहीं है, प्रकतिले नहीं है जो योग भरस्ठा है, योग भरस्ठा कौन होते हैं? जो योग की यात्रा पे चलते हैं पर उसे पूरी नहीं कर पाते हैं और उनका ये शरीर, ये जो इंस्टुमेंट है, ये समाप्त हो जाता है इट डिकेस जीवन समापत हो जाता है ये क्यों होता है क्योंकि अक्सर ये लोग बहुत लेट ये यात्रा चालों तो इनके शरीर में ताकत ही नहीं बचती तो जब इनको समझ में आना चालो होता है तब तक शरीरी कतल हो तो ये योग बरस्टा हो जाता है तो ये समप्रग्याद समाधी को भी नहीं पहुँआ पाते हैं ये उसके भी शुरुवाती चड़ों में रहते हैं ये कहां रहते हैं याद कीजिए ये सवितर्क और निर्वितर्क समाधी करते हैं ये ऐसे प्रियास करते हैं मैक्सिमम ये ये कर पाते हैं सवितर्क और निर्वितर्क समाधी जो अबजेक्ट से संबन्दित होती है या फिर इन में से भी कुछ विरले सविचार और निर्विचार समाधी तक पहुच पारा है जो माइंड से संबन्दित होती है thoughts तो सवितर्क, निर्वितर्क, सविचार, निर्विचार ये लोग जो हैं चारों तरह की जो समाधी वाले बहुता है समभवता हम में से अधिक तरह अगर हम ये इन समाधियों को साध लेते हैं तो कुछ खराब नहीं होगा ये हमारा ध्यान उप्योगी रहेगा इस तरह के लोग जब दुनिया से जाते हैं ये उप्योग बरस्था विकॉस उन्होंने समप्रध्यात समाधी को अचीव नहीं किया जब ये एक्सपायर होते हैं जब ये म्रत्वी को प्राप्त होते हैं तो जब ये फिर से पैदा होते हैं तो इस पॉपाय प्रत्य अकम्प्लिश्ट थू स्प्रिच्वल प्रैक्टिस भव प्रत्य नहीं होगा इंपर उपाय प्रत्य चलेगा उन्हें प्रैक्टिस करनी पड़ेगे दे हैव टुट्वाइल लॉट फाइं और दे ट्राइट तो रीच पहले संप्रग्याद समाधी को पूरा करेंगे फिर संप्रग्याद समाधी साध लेंगे फिर वही रास्ता उनका भी वही फिर वहां पहुँच जाएगे विद्य या प्रकतिले हो जाएगे तो इनको means and method उपाय करने पड़ेगे और उपाय कौन से पाँच reflection ने हमने आज क्या सीखा हमने ये जाना कि जो आठ स्टेज़ेज़ है सवितर्क, निर्वितर्क, सविचार, निर्विचार, आनन, सानन, आनन्दानुगत और सास्मितास्मितानुगत इन आठों को साधने से व्यक्ति संप्रग्याद समाधी को साध लेता है सब्रग्याथी सबीच समाधी है जब बार-बार आप अभ्यास करते हैं क्योंकि अभ्यास करने से और सबती है तो धीरे-धीरे आप विराम प्रत्य पे पहुंचते हो विराम प्रत्य मतलब विराम, फुल स्टॉप modifications of mind शान हो चुका है अब आप विराम कर चुकी है इससे परम वैराग्य सिद्ध होता है परम वैराग्य से अभ्यास का जून कतल हो जाए अब केवल मानसिक क्रियाएं जित्ती बित्यों सब समाथ हो चुकी है अब संसकार शेशन संचित और प्रारद कर्म शेशन बस वो manifest होगे बस वो पैडल बचा हुआ भूनेगा वरत्यां केवल बीज रूप में संसकार रूप में रह जाए और व्यक्ति आसंप्रग्याद सबीच समाधी को प्राप करेगा ये सूत्र अठारा में बताएगा आसंप्रग्याद सबीच समाधी चेतन मन की क्रियाएं नहीं होती इसमें विचार नहीं होते अहंकार नहीं होता द्वैत नहीं होता आचेतन मन में पूर्व संसकारों के बीज होते हैं आत्मसप्ता का भान होता है पर एकाकार नहीं होता realization नहीं होता मोक्ष नहीं मिलता प्रकति लाए हो जाता है प्रकति से एकाकार हो जाता है command over प्रकति इस मया को समझता है और पुनरजन्म लेता है अंतिम जन्म जिस पारकार डूप की लगाने वाले को एक बार फिर से आना होता है वो फिर से आता है और फिर इस बीज को मिटाने के लिए जन्म लेता है वो अंतिम जन्म होता है और उस जन्म के बाद उस बीज को भी जला देता है और जिससे निर्बीज असंपरग्यात समाधी को प्रात्थ होता है और इसको प्रात्थ होने के बाद विदेह और प्रकतिलह जो लोग होते हैं उनको जो योग मिलता है वो भव प्रत्य होता है विदेह कौन होते हैं जो आनंदानुगत समाधी को स्थापित कर चुके होते हैं अपने अंदर बॉडी लेस होते हैं शरीर होते हुए भी शरीर के परे होते हैं इस उपाधी बड़ बोड़ी इंस्टूमेंट से एको डिस्ट्रॉइ कर चुके होते हैं mentally, physically भी अगर उस दिन्या में नहीं है, उपर जाते हैं तो विदेह देव बन जाते हैं, जब तक जीरें तो विदेह, आनंद कोश में रहते हैं, जैसे एक लोटे का पानी सागर में फिर में गया, उनक्यों body से identify नहीं करते हैं, they are beyond their body, they are body less, disembodied हो जाते हैं, जो अपनी आइनस को भी समाप कर चुके होते हैं, शरीर ही नहीं, body नहीं, mind के भी परे हो चुके होते हैं, consciousness merges with प्रकत, वो सब के साथ एक हो जाते हैं, dissolved in the matter, they conquered the matter, but they have not realized the purusha within, वो स्वा आत्मा नो भूती नहीं होगी, वो कारण में लेह हैं चुके हैं, dissolved in the cause, they don't identify with the mind, they see the drama of the nature, Maya को देख पाते हैं, पर वो खुद की separate identity नहीं मानते हैं, कोई separate identity ही नहीं, एक हो चुके हैं, ये लोग को योगा रूर कहते हैं, संप्रग्याद समादी साध चुके होते हैं, और प्रैक्टिस करते हैं, तो विराम प्रत्याप आते हैं, उससे परम वैराग्य को प्राप्त होते हैं, परम वैराग्य पर अभ्याद समादी हो जाती हैं, और ऐसे व्यक्ति जब्रत्य को भव प्रत्य के साथ पैदा होते हैं, भव का मतलब बाय बर्थ ही, accomplished by बर्थ, अचेतन मन के बीज संसकार के साथ पुन जन्म लेते हैं, पर यह अंतिम जन्म होता है, जिसमें बिना कुछ किये ही कैवले प्राप्त होता है, यह प्रकतिले ही पैदा होते हैं, और यह चार-पाँच वर्ष के बाद manifestation शुरू होता है, और unmanifested करमा भी इसी समय manifest होता है, तो इनको पूरु उकलद्धियों का स्मरण भी आता है, और इनको कोई नई योग साधना की जरूत नहीं होती, पूरे जीवन को साक्षी होकर देखते हैं, सारे घटना करम को आप प्रतिकार सहते हैं, जैसे जीजस, परमन, शंकर देव, नर्सी, मैता, आप प्रतिकार पूरु रखते हैं, इने पूर्व जन्मों का फल मानते हैं और इनको भूगते हैं, और इनके संचित और प्रारब्द करम रहते हैं, पर ये करम उनके वहवार को नियंतरित नहीं कर पाते हैं, क्योंकि नया कार्मिक अकाउंट वो क्रियेट नहीं करना चाहते हैं, उनके पुराने करम, उनके नए करमों को प्रभावित नहीं करते हैं, साक्षी बने रहते हो और साक्षी की अगनी में कर्म के बीच को भस्म करते हो और निर्बीज आसंप्रग्यात समाधी को प्लग्द हो जाते हैं और स्वा आत्मान भूती करते हैं और कैबल भाव से मोक्ष माध करते हैं श्री व्यास और वाचस्तती विश्वा कहते हैं कि म्रत्यों के उपरांत जब पिनका जन्म नहीं रहता है ये उपर लोकों में भी विदे और प्रकतिले देव बन जाते हैं और वहां से आनंदमाय 42, 43, 44, 45 में कि उनका ज्यानवान योगियों के कुल में जन्म होता है वहां वो पूरवदेह के संग्रह किये गए बुद्धी संसकारों को अनायास ही प्राप कर लेते हैं और अनेक जन्मों के संसकार के पल पर इस जन्में संसिध्धी प्राप करते हैं पर जो लोग ये नहीं करते उनके साथ क्या होता है तो सूतर 20 में बताया इतरे शान इसके अत्रिक जो विदेह और प्रकतिले नहीं उपाते हैं उन योगियों को उपाय करने परते हैं कौन से उपाय श्रद्धा, वीरिस, ब्रती, समाधी और प्रग्या, पूर्वक और फिर इन उपाय को करके वो अपनी योग की यात्रा को आगे जारी रखते हैं इस तरह से ये लोग कौन है इनहीं को भगवत गीता योग ब्रस्टा कहती है सवितर्क और निर्वितर्क और सविचार और निर्विचार समाधी वाले लोग जब ये इनका शरीर रूपी इंस्रुमेंट खतम हो गया, इनकी म्रत्धी हो गई तो योग ब्रस्टा होगे ये जब फिर आएंगे तब उपाय प्रत्या करेंगे accomplished through spiritual practice and then they will try to reach some प्रग्यात समाधी by means and methods what means and method श्रद्धा, वीर, स्म्रती, समाधी और प्रग्या ये क्या है, अगले session बेबात करेंगे आज के लिए इतना इनका दिवाद